नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर वेणुधर रौतिया आप लोगों को आज Public International Law में स्टेट Recognizition यानी कि राज्यों की मान्यता से संबंधित जानकारी दूंगा। राज्यों की मान्यता, Recognizition of the State, यहां से प्रश्न जरूर पूछा जाता है। ये क्या बला है भाई, ये राज्यों की मान्यता क्यों देनी पड़ती है अंतर्राष्ट्रीय विधि में पर्टिकुलर क्या होता है, एक बात आप लोग स्पष्ट रूप से समझिएगा। जैसे 1947 के पहले भारत किस रूप में था? भारत को हम ब्रिटिश भारत के नाम से जानते थे, सभी लोगों को पता है। 1947, 15 अगस्त 1947 भारत ब्रिटिश भारत से पृथक हुआ, भारत एक अलग राज्य बना। राज्य बना होगा, शायद आपको समझ में आ रहा होगा। अब जो ये जो नया राज्य है, भारत को हम राज्य कहेंगे, नया राज्य यानी कि इंडिया को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता देने की आवश्यकता होगी। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता यानी कि एक राज्य की मान्यता आवश्यक है, राज्य की मान्यता, तभी वो अन्य देशों के साथ में एक डिप्लोमेटिक संबंध स्थापित कर सकता है, डिप्लोमेटिक रिलेशंस बना सकता है। क्यों बनाएगा? क्योंकि इस मान्यता से, Recognizition से उन्होंने उनको कुछ राइट्स मिलेगा, कुछ लायबिलिटी मिलेगा, तभी वो दूसरे देशों के साथ में संबंध स्थापित कर सकता है। क्या संबंध स्थापित करेगा? व्यापार करेगा, सबसे इंपॉर्टेंट है। हमारे देश के लोग उनके देश में रहेंगे, उनके देश के लोग हमारे देश में रहेंगे। इस तरह से कुछ राइट्स मिलेगा, कुछ लायबिलिटी मिलेगा। ठीक है, शायद इतना तक समझ में आ गया होगा राज्यों की मान्यता क्या है। अब देखिएगा, जहां हम आपको बता रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहां से पूछा जाता है राज्यों की मान्यता यानी कि Recognizition of State से। पहला, पहला है कन्वेंशन। एक कन्वेंशन है, उस कन्वेंशन को आपको याद करना पड़ेगा, जिसको बोलते हैं Montevideo convention. Montevideo convention के नाम से जानते हैं, ये आपको याद रखना पड़ेगा। इसमें क्या दिया हुआ है? इसमें राज्यों की मान्यता के मापदंड दिया हुआ है। राज्यों की मान्यता के लिए क्या मापदंड है?
ये आपको याद रखना है, के लिए मापदंड दिया हुआ है। इस मापदंड का पालन करना बहुत जरूरी है। क्या मान्य, क्या मापदंड दिया हुआ है? पहला मापदंड जो है, एक निश्चित जनसंख्या होना बहुत जरूरी है। निश्चित जनसंख्या, जैसे मैंने कहा ब्रिटिश इंडिया से इंडिया बना तो इंडिया का एक निश्चित जनसंख्या होना जरूरी है। दूसरा, एक निश्चित क्षेत्र होना बहुत जरूरी है, जुरिडिक्शन का होना बहुत जरूरी है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। निश्चित क्षेत्र का होना बहुत जरूरी है, उनका अपना एक जुरिडिक्शन होना चाहिए, कहाँ से लेकर कहाँ तक इंडिया है। अनिश्चित होगा तो उसको हम मान्यता नहीं दे सकते। तीसरा चीज है, वहां पर सॉवरेन, सॉवरेनिटी होना चाहिए, यानी कि सरकार होना चाहिए, एक निश्चित सरकार का गठन हो जाना चाहिए, यानी कि गवर्नमेंट का Recognizition हो जाना चाहिए, गवर्नमेंट का गठन हो जाना चाहिए, जिसको हम लोग जो है सॉवरेनिटी के नाम से भी जानते हैं। चौथा चीजें जो है, उनमें कुछ प्रवेश करने की क्षमता होनी चाहिए। प्रवेश करने की क्षमता, ये क्या बोला है भाई? प्रवेश करने की क्षमता यानी कि दूसरे राज्यों के साथ में, अन्य राज्यों के साथ में संबंध स्थापित करने के लिए, अन्य राज्यों के साथ संबंध स्थापित करने के लिए प्रवेश करने की क्षमता होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए इंडिया तो बन गया, लेकिन इंडिया के पास में ये क्षमता होनी चाहिए कि वो चाइना के साथ में संबंध स्थापित करे, इंडिया जापान के साथ में संबंध स्थापित करे, इंडिया अमेरिका के साथ में संबंध स्थापित करे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चार ग्राउंड जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं कि ये जो आपका राज्यों की मान्यता है वो किस रूप में होता है। सबसे पहली बात यहां पर ध्यान दीजिएगा, जैसे उदाहरण के रूप में यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, इजराइल का नाम सुने होंगे, इजराइल, ठीक है, ये जो इजराइल है ना, ठीक है, 1999 तक, 1999 तक भारत ने इनको मान्यता नहीं दिया था, भारत ने मान्यता नहीं दिया, ठीक है, ये सबसे पहली बात। जबकि इजराइल के साथ में सैनिक समर्थन प्राप्त था, इजराइल और भारत के मध्य सैन्य संबंध था, सैन्य सहायता मिलता था, देते थे और लेते थे, सैन्य संबंध था।
इसके बावजूद भी जो है इनको मान्यता भारत ने नहीं दिया। ठीक है, दूसरा चीज है, ये पहला चीजें बता दिया। दूसरा चीज है साउथ अफ्रीका का नाम सुने होंगे, साउथ अफ्रीका, ठीक है, साउथ अफ्रीका को उन्नीस सौ इक्यानवे तक भारत ने मान्यता नहीं दिया था। उन्नीस सौ इक्यानवे तक मान्यता भारत ने नहीं दिया। ये दोनों देश के पीछे एक कारण था, ठीक है। हाँ, ये निश्चित है कि मिंटो वीडियो कन्वेंशन के तहत इजराइल के पास में भी मापदंड था, साउथ अफ्रीका के पास में भी जो है मापदंड था। इसके बावजूद भी भारत ने दोनों राज्यों की मान्यता नहीं दिया। इसके पीछे है नक्सलवाद, है नस्लवाद जिसको आप लोग कहते हो, रेस, रेस प्रॉब्लम थी, रेसिंग, रेस, रेस यानी कि रंग भेद थी यहाँ पर। आप जानते हो साउथ अफ्रीका की घटनाएँ जो है महात्मा गांधी का रंग भेद नीति जो है सुने होंगे, ठीक है। ये देखिएगा, यदि हम यहाँ पर एक ही पेज में ही आपको सारा चीजें बता दूँगा। फिलिस्तीन की बात करते हैं, फिलिस्तीन की बात करते हैं, फिलिस्तीन का नाम सुने होंगे, ठीक है। फिलिस्तीन को सीमित मान्यता दी गई, सीमित मान्यता, ठीक है, सीमित मान्यता दी गई, जबकि मिंटो वीडियो कन्वेंशन के अंतर्गत फिलिस्तीन के पास में भी पूरी तरह से मान्यता थी, है, सीमित मान्यता दी गई। क्यों? क्योंकि यहाँ पर यहूदी आबादी बहुत ज्यादा थी, यहूदी आबादी, यहूदी आबादी की जनसंख्या थी, इसलिए लोगों ने जो है इनको मान्यता दी। आप देखिएगा, चीन और ताइवान की बात करें, चीन और ताइवान की नाम तो सुने होंगे, ताइवान, ठीक है, ये भी विवाद चल रहा है। आज भी ताइवान जो है आप सुने होंगे चीन गणराज्य का भाग है, चीन गणराज्य का भाग है। मतलब देखिएगा, सुनते जाइएगा, चीन गणराज्य का भाग है। और यहाँ पर यूएन की, यूनाइटेड नेशंस की लगभग सत्तावन देशों का यानी कि राज्यों की मान्यता है। अभी भी चीन गणराज्य का भाग होने के बावजूद भी जो है, ठीक है, यहाँ पर जो है, जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसको स्पष्ट रूप से समझिएगा। चीन गणराज्य का अभी भी उनके नक्शा में देखेंगे ये ताइवान जो है आता है। और यूनाइटेड नेशंस के शुरू में, यूनाइटेड नेशंस के कम से कम पंद्रह सदस्यों ने यानी कि देशों ने, राज्यों ने ताइवान को मान्यता दे दिया।
ताइवान को मान्यता दे दिया। यानी कि ताइवान जो है यूनाइटेड नेशंस का सदस्य है, सदस्य राज्य है, सदस्य राज्य है। यहां पर देखिएगा, जबकि अभी भी चीन गणराज्य का भाग है ताइवान, यानी कि पूरी तरह से आजाद नहीं है, पूरी तरह से एक राज्य नहीं है, इसके बावजूद भी ताइवान को मान्यता प्राप्त है। इसका मतलब ये हुआ कि राज्यों की मान्यता जो तीन चार तरह के देखा हमने, राज्यों की मान्यता के लिए, ठीक है, कोई देश मान्यता दे रही है, कोई देश मान्यता नहीं दे रही है, इसके पीछे एक कारण है। ठीक है दोस्तों, तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे इसको जो है कितने प्रकार की मान्यता होती है, किस तरह की मान्यता होती है, तो नेक्स्ट वीडियो जरूर इंतजार कीजिएगा। Thank you.